ठीक है, टोटल ट्वेल्व ब्लॉक्स हैं, इलेवन है मतलब टोटल ट्वेल्व ब्लॉक्स हैं। अब इस एरे का नाम मैं रख देता हूं ए। आपने अगर इसके अंदर स्टोर करा दिया, मान लेते हैं अभिषेक, जैसे कि ये एक वर्ड है और आपने इस वर्ड को इसके अंदर स्टोर करा दिया, और लास्ट में क्या स्टोर हो जाएगा अपने आप, बैक स्लैश जीरो, जिसके बारे में मैंने बात किया था आपसे। अभी करना क्या है कि आपको इसे रिवर्स कराना है। रिवर्स कराने के लिए आपको मैंने अपने लास्ट लेक्चर में बताया था, एक फंक्शन होता है S T R R E V नाम का, और इसको रिवर्स करा दोगे तो इधर आ जाएगा K E H S I H B A. Reverse होने के बाद यही आने वाला है। लेकिन सवाल ये है कि आपको ना without using pre defined function करना है, मतलब आपको इस फंक्शन को यूज नहीं करना और करके दिखाना है। मतलब आप जब प्रोग्राम बनाना शुरू करोगे तो आपको पहली लाइन लिखनी है पुट एस या print F, enter a string, put S भी चलता है, लिख सकते हो, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप क्या लिखते थे अब तक, print F enter a string, print हो जाता था आउटपुट स्क्रीन पे, ये भी प्रिंट होता है। पुट एस भी एक फंक्शन है जो आउटपुट स्क्रीन पे प्रिंट करने के लिए बनाया गया है। आप प्रिंट एफ को यूज करोगे वही ये भी चलेगा, दोनों में से कोई भी। तो ऐसा जरूरी थोड़ी कि अभी आप स्ट्रिंग वाला प्रोग्राम कर रहे हो तो पुट एस ही यूज करना पड़ेगा, जरूरी नहीं है, प्रिंट एफ ही लिखो आप, चलेगा। दूसरा है गेट एस, कीबोर्ड से इनपुट लेने के लिए स्कैन एफ से अच्छा ये है, क्यों? बस इसमें मेमोरी का नाम बताना पड़ता है, काम खत्म। परसेंट एस लिखने की जरूरत नहीं है, कॉमा लगा के मेमोरी का नाम लिखने की जरूरत नहीं, डायरेक्ट कीबोर्ड से अगर आपको इनपुट लेना है लेकिन स्ट्रिंग तो ही इसको यूज करना। पुट के आगे क्या वर्ड है, एस फॉर स्ट्रिंग। गेट के आगे क्या वर्ड है, S for string, get S. Keyboard से स्ट्रिंग लेना रहे तो गेट एस लगा दो, परसेंट एस लिखने की क्या जरूरत है, पहले ही एस आ गया, फिर से क्यों लिखते बैठोगे, हो गया। तो नंबर्स के केस में नहीं काम आएगा, नंबर्स के केस में तो आपको स्कैन एफ ही लिखना पड़ेगा, परसेंट डी ही लिखना पड़ेगा, और यहाँ पे मेमोरी का जो नाम होगा वो। नंबर्स के केस में नहीं, फ्लोट वाले केस में नहीं, सिर्फ स्ट्रिंग, सिर्फ कैरेक्टर एरे के अंदर डेटा रखने के लिए आपको इसको यूज करना पड़ेगा। किसको, गेट एस को। तो मन करे गेट एस यूज कर लो, मन करे पुट एस यूज कर लो, चलेगा। दूसरी बात, लेकिन आपने मेमोरी बनाई कहाँ थी जो आप ए नाम की मेमोरी में रख रहे हो, तो बना लो ना। मेन के अंदर ये सब आप लिख रहे हो, मैं मेन फंक्शन लिख नहीं रहा हूं, लेकिन आप समझ सकते हो। यहां तक हुआ, इसके बाद यहां तक आपको समझ में आया होगा जो मैंने लिखा है। इसके बाद देखो, अब आप बताओ क्या करना चाहिए कि क्या हो जाए मालूम है, ये के यहाँ चला जाए और ए यहाँ चला जाए, <clears throat> उसके बाद बी यहाँ चला जाए और ई यहाँ चला जाए, एच यहाँ जाए, ये वाला एच यहाँ जाए।
हर बार थोड़ी एच एच कॉमन रहने वाला है, इसलिए इस एच को उधर भेजो, उस एच को इधर लाओ। एस आई यहाँ जाए और ये जो दिख रहा है आपको क्या नाम, एस यहाँ है। क्या करूँ थोड़ा सोचो। चलो S T R C A T क्या करेगा, किसको कॉन्कैटिनेट तो करना नहीं, कोई और एरे हमारे पास है नहीं। और क्या कर सकते हैं बताओ? स्वैपिंग कर सकते हैं। कैसे करेंगे स्वैपिंग? हाँ हमें क्या करना पड़ेगा, कैसे करेंगे स्वैपिंग? हाँ आप बोल रहे हो एक अलग से वेरिएबल बनाया जाए, उसके अंदर के थ्रू स्वैपिंग की जाए। मतलब रुको, सबसे पहली बात एक मेमोरी आप और बना लो। चलो ठीक है, इसका नाम रख देता हूं टी टेम्प। करेंगे क्या पता है, अभी ऐसा समझो कोई नहीं है यहाँ पे, सिर्फ कौन है पता, ए और के। करना क्या है, के को उठा के ए में डालना है, ए को उठा के के में, बस इतना ही करना है। तो आप अगर अपने प्रोग्राम में शुरू भी करोगे तो आप जरूर लिखोगे ए ऑफ जीरो पे जो रखा है उसको कहाँ रखना चाहते हो आप, ए ऑफ सेवन पे। देख लो ना, ए ऑफ सेवन पे। लेकिन सेवन पे जब डाल दोगे तो सेवन वाला तो डिलीट हो जाएगा। अगर आप इस ए को उठा के इस जगह पे रखोगे तो के तो गया, तो फिर इधर क्या रखोगे? इसीलिए आप क्या करो पता है, इस के को संभाल के टी में डाल दो। जैसे मैं आपसे बोलूं तीन ग्लास है, एक दो तीन, इसमें कुछ रखा है लिक्विड, इसमें भी कुछ रखा है। मैं ये बोल रहा हूं इसको इधर डालो, इसको इधर डालो, तो आप क्या बोलोगे, रुको, आप संभाल के इसको पहले रख दोगे टी में, किसको, इसको। उसके बाद क्या करोगे, इसको उठा के इधर डाल दोगे, बाद में इसको उठा उठा के यहाँ पे हो गया। तीन ग्लास तो होने चाहिए ना अगर आपको स्वैपिंग करनी है, दो ग्लास के पानी को इधर और इधर करना है तो तीसरा ग्लास तो होना ही चाहिए अपने पास। तो ये चीज हो गई। अब तो करेंगे क्या, ए ऑफ जीरो को उठा के टेम्प टी में रख देते हैं। ए ऑफ जीरो पे क्या पढ़ो, क्या है, ए। अगर इसमें ए रख दोगे आप, उसके बाद आप लिखोगे ए ऑफ जीरो में रख दिया जाए, इधर ए को तो रख चुके हो ना ऊपर, अब इधर क्या रख सकते हो, ए ऑफ सेवन, कितना है, के, ओके, मतलब के यहाँ आ गया, चलो के रख दिया। उसके बाद क्या करें, उसके बाद ए ऑफ सेवन जो है उस पे रख दें टी, टी में क्या है, ए, कहाँ रख दें, ए ऑफ सेवन कहाँ पे, यहाँ पे, ओके, यहाँ अगर ए रख दोगे, हो गई ना स्वैपिंग, सिर्फ तीन लाइन आपने लिखी, स्वैपिंग हो गई। लेकिन सिर्फ इससे काम चलेगा नहीं। उसके बाद स्टेप टू क्या करोगे, अगली बार आप इन दोनों की बारी है, किसकी किसकी बारी है अब, अब बारी इसकी है और बारी है इसकी, मतलब ए ऑफ वन टेम्प में टी में रख दो किसको, ए ऑफ वन को। ए ऑफ वन पे क्या है पढ़ो, बी है, बी को कहाँ रखना चाहते हैं हम, टी में रखा। फिर लिखा है ए ऑफ जीरो, मतलब ए ऑफ वन पे क्या रख दिया जाए, A of six. A of six पे क्या है, ई है, ई को कहाँ रख दिया जाए, वन पे। ओके, यहाँ पे ई रखना है, ठीक है, चलो ये भी रख दिया। उसके बाद क्या है, ए ऑफ सिक्स पे रख दिया जाए क्या, टी। टी में कितना है, बी है, बी को रख देते हैं ए ऑफ सिक्स पे, यहाँ पे हो, हो गया ना। इसके बाद फिर से T is equal to zero one, अब क्या आएगा, टू। ए ऑफ टू को टी में रखो, ए ऑफ टू पे क्या है, एच है, एच को टी में रख देते हैं, रख दिया। फिर लिखा है ए ऑफ टू में रख दिया जाए किसको, ए ऑफ फाइव को। ए ऑफ फाइव पे क्या है, यहाँ देखो सेवन था, यहाँ सिक्स है, यहाँ फाइव, कम करोगे ना, क्या है ए ऑफ फाइव पे, एस, हाँ हाँ ये है, एच है, एच को रख देना है कहाँ पे, ए ऑफ टू पे। तो चलो ए ऑफ टू पे रख दिया एच को, नया एच, ये वाले एच को यहाँ रख दिया। उसके बाद क्या है, ए ऑफ फाइव में रख दिया जाए टी को, टी में कितना है, एच है, ओके ए ऑफ फाइव में वापस। के बाद मतलब ये भी हो चुका है, कौन सा, ये। अब बचा ये वाला ए ऑफ थ्री, मतलब फिर से यही टी में रख दिया जाए क्या, ए ऑफ थ्री को, बाद में ए ऑफ थ्री पे रख दिया जाए क्या, ए ऑफ फोर को, ए ऑफ फोर में रख दिया जाए टी को, बस बात खत्म। मतलब कितनी बार स्वैपिंग करनी पड़ी तुम बता दो, चार बार, वेरी गुड, एक दो तीन चार बार, सही जवाब है, चार बार स्वैपिंग करनी पड़ी हमें। कैसे, क्योंकि एलिमेंट कितने थे टोटल, आठ, इसलिए सात बार करना पड़ा। मैं गिन लेता हूं, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ, आठ एलिमेंट है। हाँ, तो एलिमेंट जितना है उसके आधी बार स्वैपिंग करनी पड़ती है, क्योंकि एक को उधर रखते हो तो उधर वाले को इधर रखना पड़ता है, फिर दूसरे वाले को उधर रख रहे हो तो सेकंड लास्ट वाले को इधर, फिर इधर से आगे जा रहे हो उधर से वो भी आगे आ रहा है, इसीलिए चार ही बार, मतलब आठ कदम चलना है आपको। लेकिन ये भी एक कदम चल जाता है, तो आप दूसरा चल रहे हो तो ये भी दूसरा चल रहा है, आप तीसरा चल रहे हो तो ये भी तीसरा, आप चौथा चल रहे हो तो ये भी चौथा चल रहा है, तो चार ही समय तो लगा, आठ एलिमेंट में चार समय लगा खाली बस। तो एलिमेंट जितना उसका आधा समय लगेगा, उतनी आधी बार स्वैपिंग करनी पड़ेगी। पंद्रह एलिमेंट होंगे तो कितनी बार करना पड़ेगा, पंद्रह को डिवाइड करूं अगर दो से, टू सेवन जा फोर्टीन, मतलब यहाँ पे सिर्फ सात बार करना बस। आप बोलोगे कैसे, पांच एलिमेंट है तो कितनी बार, दो बार, इंट टाइप का है तो पांच एलिमेंट है, टू टू जा फोर, क्या बचा, दो ही बार। कैसे, चलो एक दो तीन चार पांच, जैसे कोई नाम है, मैं यहाँ पे लिख देता हूं मनोज।
रिवर्स करूं? आपको किसको, इसको उठा के इधर लाना है और इसको उठा के इधर लाना है, बराबर। फिर इसको उठा के इधर और इसको उठा के इधर, बस बीच वाले को छोड़ दो। बीच को उठा के क्या कर लोगे आप, वो तो वैसे भी बीच में रहने वाला है, रिवर्स करोगे या नहीं करोगे। तो कितनी बार करना पड़ा? दो। तो अगर सेवन एलिमेंट है तो कितनी बार? तीन बार। सेवन डिवाइडेड बाय टू करोगे तो थ्री पॉइंट फाइव आता है, तो तीन बार, बस हो गया। तो ये तो मिल गया। यहाँ पे आठ एलिमेंट था इसलिए कितनी बार? चार। इसीलिए नहीं, इंटीजर था इसलिए, ठीक है। इसके बाद और आगे चलते हैं। इंटीजर डेसिमल में थोड़ी होता है, होता है नहीं, तो फिर बात खत्म। सेवन डिवाइडेड बाय टू करोगे तो थ्री आएगा, डेसिमल में आ ही नहीं सकता ना। इंट मतलब क्या होता है, फ्लोट मतलब क्या होता है, डेसिमल। इंट मतलब नो डेसिमल, तो पॉइंट कहाँ से आ गया, सिर्फ थ्री आएगा, वो इग्नोर हो जाएगा अगर आता भी है तो। ये हो गया। लेकिन हर बार आप क्या, आप अभिषेक ही एंटर करोगे क्या? नहीं। हर बार क्या ये चार ही बार स्वैप करोगे क्या? नहीं। कभी नौ बार करना पड़ सकता, अठारह एलिमेंट रहे तो, पांच एलिमेंट रहे तो सिर्फ दो ही बार करना पड़े। इसीलिए हम लूप लगाएंगे, लूप को चार बार चलाएंगे, लेकिन आठ एलिमेंट है तो चार बार। लेकिन और वैसे भी देखो ना, ये सेम है, ये भी सेम, ये भी सेम, ये भी सेम, ये भी सेम, तो चार बार क्यों लिख रहे हो, लिखो एक ही बार, चार बार चला दो। तो ये सब मत लिखो, ये सब मत लिखो, ये लोग खत्म। बस लिखना कितना, इतना ही लिखना है बस फॉर लूप के अंदर। लेकिन फॉर लूप को चलाना कितनी बार है, कितनी बार, तो पता कैसे चलेगा एलिमेंट आठ है, गिन लो ना। S T R L E N नाम का फंक्शन क्यों सीखे थे कल, तो एक फंक्शन है, यहाँ पे लिख दूं, थोड़ा जगह कम है, S T R L E N, किसकी लेंथ, ए की, और उसको एल नाम की मेमोरी में रखवा लो। लेंथ कितनी आ गई, आठ। तो लूप को चला दो ना, एल बाय टू बराबर लेंथ कितनी है, आठ, एल में कितना है, आठ, आठ डिवाइडेड बाय टू कितना होगा, चार, बस हो गया ना चार बार। लेकिन बार बार ये स्वैपिंग किसको करेगा पता है, इसको ही, इसको ही, इसको ही, इसको ही, चारों बार। क्यों, आपने लिखा ही वही है ना। लेकिन फिर सवाल है, ऐसा क्या करूं कि पहली बार ये स्वैप हो, दूसरी बार ये हो। तो आप यहाँ पे जीरो की जगह आई लिख दो ना। आई पहली बार कितना है, जीरो, तो फिर आई लिखोगे तो भी जीरो ही माना जा रहा है ना। अगली बार आई कितना होगा, वन, तो यहाँ पे कितना माना जाएगा, वन। तो जहां जहां आपने जीरो लिखा है वहां वहां आई लिख, क्या सही है ये? फिर भी गलत है, क्योंकि पहली बार ये सेवन के साथ स्वैपिंग करेगा, दूसरी बार ये भी सेवन के साथ ही करेगा, ये भी सेवन के साथ ही करेगा, ये भी सेवन के साथ, ये भी गलत बात है।
सेवन के साथ ही क्यों करवा रहे हो? पहली बार सेवन तो दूसरी बार सिक्स, तीसरी बार फाइव, क्या करूं बोलो? बस प्रोग्राम इतना ही बड़ा है, लगता बहुत टफ है Palindrome Reverse String, लेकिन होता इतना ही बड़ा है। बोलो क्या करूं? सेवन की जगह क्या लिख, आप बोलोगे आए, आए कैसे लिखूंगा, ए कितना है, तो यहाँ पे भी माइनस हो जाएगा एल बाई टू की वैल्यू। अगर आप ए को माइनस कर दोगे, ए आठ है तो ये हो जाएगा आ, सात, छः पाँच, ये तो गलत हो जाएगा, पाँच डिवाइडेड बाय टू, मतलब कुछ अलग ही होने लग जाएगा। आप एक काम करो, सेवन की जगह आप लिख सकते हो एल माइनस वन बस। लेकिन एल अगर आठ है, आठ में से एक गए सात होता है, बराबर है, लेकिन ये छह नहीं होगा, सात ही रहेगा। कहाँ होगा? एल कितना है? आठ है, आठ में से एक गए सात, आय बढ़ भी जाए तो भी ये उतना ही रहेगा। हाँ तो एक तरीका है ना, और बताऊं कौन सा? आप लिख सकते हो L minus one minus I, बस हो गया। A of L minus one minus I हो गया। आप बोलोगे कैसे? पहली बार आई कितना है? जीरो, तो इधर क्या कंसीडर होगा? जीरो। यहाँ पे एल कितना है? आठ है, माइनस वन, आई कितना है? जीरो, आठ में से एक गए कितना? सात, पहली बार सात, ठीक है, पहली बार सात। दूसरी बार आई बढ़ के कितना होगा? वन, यहाँ पे वन माना जाएगा। एल कितना है? आठ है, आठ minus one minus one six हो गया ना। अगली बार आई बढ़ के टू होगा, आठ में से एक गए सात, सात में से दो गए, आई आपका दो है, पांच हो रहा है ना। इधर से बढ़ रहा है तो उधर से घट भी रहा है, खत्म हो गया प्रोग्राम, बस इतना ही बढ़ा है प्रोग्राम और कुछ भी नहीं है। हो गया, Reverse String कैलकुलेट हो गया। दिखा देता हूँ प्रोग्राम चला के, आप खुद ही समझ जाओगे। बहुत ज्यादा सिंपल सा प्रोग्राम है। दोनों प्रोग्राम आज खत्म कर देते हैं, Palindrome का भी और ये जो अभी पढ़ा रहा हूँ Reverse String का भी। इसके बाद Palindrome का भी बताता हूँ मैं आप। यहाँ पे एक ऑप्शन है फाइल का, यहाँ पे एक ऑप्शन है एम्प्टी, इसका नाम रख देता हूँ Reverse String डॉट सी। शुरू करते हैं, प्रोग्राम मेन से शुरू होगा। लिख दिया मेन, गेट सी एच भी लिख दिया, चलो ठीक है। कौन कौन सी मेमोरीज बनानी, कैरेक्टर एरे, इसकी साइज टेन रख देता हूँ या ट्वेंटी भी रख सकते हो, कोई इशू नहीं है। और एक टेम्प नाम की मेमोरी भी बना लो आप, टी नाम की, क्यों टेम्पररी नहीं क्या रखना अपने को। एक आई नाम की मेमोरी बना लो लूप लगाने के लिए, एक एल नाम की मेमोरी बना लो, लेंथ भी कैलकुलेट करना है, वो तो बाद में करना रहेगा, जब याद आएगा तब बना लेना। पुट एस यूज कर लो, प्रिंटफ यूज कर लो, चलेगा। लिख दो एंटर अ स्ट्रिंग, ये मैसेज पढ़ के यूजर एक स्ट्रिंग एंटर करने की कोशिश करेगा।
और आप जो स्ट्रिंग एंटर करोगे गेटस की मदद से स्कैन करा लो। स्कैन तो बहुत अच्छा है, लेकिन अगर आपको गेटस आ रहा है तो गेटस यूज कर लो, बस इतना ही लिखना पड़ेगा गेटस में। उसके बाद एक फंक्शन होता है, कौन सा, गेट सी एच, यहाँ पे लास्ट में लिख के रखा हुआ है। एक फंक्शन है S T R L E N, length पता कर लो किसकी, एक ही, और उसको किस में रखवा दो, एल नाम की मेमोरी में। फिर लिख दो फॉर आई को शुरू कर दो जीरो से, आई को ले जाओ एल बाई टू तक, फिर आई प्लस प्लस लिख दो, और ये भी हो गया। उसके बाद इसके अंदर आपको स्वैपिंग करानी है। स्वैपिंग कराने का कोड है तीन लाइन का स्वैपिंग कराना होता है। टी में रखवा दो ए ऑफ जीरो को संभाल के। ए ऑफ जीरो क्यों लिख रहे हो, ए ऑफ आई लिख दो ना। बाद में ए ऑफ आई में रखवा दो क्या, A of L minus one minus I रखवा दो। बाद में क्या लिखूं, A of L minus one minus I लिख दो, उसमें रखवा दो टी को, बात खत्म। और लास्ट में प्रिंट करा दो Reverse String इज, पता चल जाएगा क्या आता है, reverse string is percent S, और इस परसेंट एस की क्या जगह क्या दिखना चाहिए, जो भी होगा किसमें, ए में। बात खत्म, प्रोग्राम खत्म। इसको मैं रन कराने की कोशिश करेंगे हम, अभी देखेंगे क्या हमारा प्रोग्राम बिल्कुल सही है या गलत है, अभी पता चल जाएगा एफ नाइन दबाने के बाद। और उसके बाद जब हम वैल्यू एंटर करेंगे, अभिषेक एंटर करके देखते हैं, अभिषेक, ये देख सकते हो बिल्कुल सही है, प्रोग्राम हो चुका है। लिख लो इसे, चलो फटाफट, चलो लिखो फटाफट, देख के नहीं, बिना देखे नहीं याद आ रहा, इसीलिए दो बार पढ़ाया, एक बार पहले पेन से पढ़ाया, एक बार टाइप करके, ताकि तीसरी बार तो याद आए। देख लो एक बार कहाँ गलती कर रहे हो आप वो देखो, कौन सी लाइन आपको याद नहीं आ रही थी वो देखो, जिससे आपको सीखने को मिले कुछ कि हाँ मैं ये भूल रहा था, अब नहीं भूलूंगा कभी, ऐसा आपके दिमाग में आना चाहिए। कहाँ भूल रहे थे तुम? फॉर लूप के अंदर की लाइंस भूल रहे थे जो लिखी थी तीनों, हाँ लास्ट वाली लाइन, बाकी सब सही था पूरा। तुम्हारा क्या गलत हो रहा था? बाकी सब सही था, ये भी लिखा था तुमने, क्योंकि लेंथ कैलकुलेशन बहुत जरूरी है। चलो अब आते हैं Palindrome पे, इसमें ज्यादा चेंज नहीं करूंगा, इधर ही बता रहा हूं। देखो अभी Palindrome का मतलब क्या होता है जानते हो आप? ऐसे वर्ड्स जिन्हें आप लेफ्ट साइड से रीड करो या राइट साइड से रीड करो, उसका मतलब वही होगा। जैसे मलयालम लिख देता हूं, आप इस वर्ड को कौन से भी साइड से अगर पढ़ोगे तो वही होगा। चाहे मैं रेस कार लिख देता हूं, इसको चाहे आप कहीं से पढ़ो वही मतलब होगा। मैं मैडम वर्ड लिख देता हूँ, नितिन वर्ड लिख देता हूँ, ऐसे कई वर्ड्स हैं जिन्हें आप कह-, कहीं से भी पढ़ोगे वही उसका मतलब होने वाला है। ठीक है, तो एक ये बात हो गई। तो आपको प्रोग्राम क्या बनाना है? पिछला प्रोग्राम था write a C program to reverse a string without using pre defined function. You don't have to use pre defined function, without using the function. तो आपको लॉजिक लगाना पड़ गया, लगा दिया। अब क्या करना, write a C program to check whether the given string, whether the given string is palindrome और नॉट. ये प्रोग्राम है। मतलब क्या पीछे से पढ़ो और आगे से पढ़ो सेम है क्या? अगर है तो क्या Palindrome, सेम नहीं है तो नॉट Palindrome बस। तो अब इसे शुरू करते हैं। कैसे करेंगे? सबसे पहले आ, हम क्या करना है, आ, ये मान लेते हैं मेमोरी का नाम ए है। हम चेक करेंगे पहला एलिमेंट क्या ये इसके बराबर है किसके? हाँ है, तो अगला चेक करेंगे बराबर है नहीं है। अगर इधर बी है तो क्या बोल दोगे? Not palindrome. उसके आगे चेक करने की जरूरत है? एक से भी आपने तय कर लिया ना कि वो Palindrome नहीं है, लेकिन एक को चेक करके ये तय नहीं कर सकते कि वो Palindrome है। पहला आपने एमएम चेक किया, तुरंत कैसे तय कर लोगे Palindrome है? आगे का भी तो करना पड़ेगा। मतलब Palindrome के केस में चेक करना है, नॉट Palindrome की केस में एक भी मिल गया बात खत्म, आगे चेक करने की जरूरत नहीं है। प्रोग्राम अगर आप शुरू करोगे, आप यहाँ पे सबसे पहले मेमोरीज बना लोगे, ये आपको भी पता है। उसके बाद एक टेम्प नाम की मेमोरी भी अगर आपका मन कर, नहीं बनाना है तो बनाओ, नहीं जब जरूरत लगेगी तो मैं बना दूंगा, अभी नहीं बना रहा हूँ। लेंथ कैलकुलेट कर लेते हैं, S T R L E N, किसकी? ए की, किस में रखवा लूं? एल के अंदर, बात खत्म पहली बार। अब आप सबसे पहले फॉर लूप लगाओगे, उतनी ही बार चलाना है जैसा पिछला प्रोग्राम था, सेम है। आई को शुरू करोगे जीरो से, कहां तक ले जाओगे? एल बाई टू तक, और आई प्लस प्लस। मतलब ये लूप कितनी बार चलने वाला है, कितने एलिमेंट है? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ, चार बार। Nine divided by two four होगा, चार बार चलेगा। मतलब ये, ये, ये और ये, बस। वाई को तो सिंगल बच गया ना, उसको छोड़ दो। हाँ तो सही है ना। तो यहां पे लिखना क्या है, कंपेयर किससे करना, इफ यदि पहला एलिमेंट ए ऑफ जीरो, पहला एलिमेंट इक्वल नहीं रहा किसके, किसके? आठ के, A of L minus one minus I के। यही तो था पिछले इसमें लास्ट एलिमेंट। अगर इक्वल नहीं रहा तो क्या बोलोगे आप, क्या बोलोगे आप? Not palindrome. क्या इसके बाद लूप चलना चाहिए? नहीं तो ब्रेक लिखो ना फिर।
क्यों चलवा रहे हो और लूप? ब्रेक लिख दो ताकि लूप ना चले। कब? जब इक्वल ना रहे तब। अगर इक्वल रहेगा तो अंदर आओगे भी नहीं आप, ब्रेक चलेगा भी नहीं आपका। तो आप इसके इफ के अंदर कब घुसते हो? जब ये ट्रू होता है। यदि पहला और लास्ट इक्वल नहीं रहा तो अंदर आओ, बोल दो नॉट Palindrome, बात खत्म, चुप हो जाओ, लूप को और चलने मत दो। लेकिन पहला और लास्ट वाला इक्वल रहा तो अगली बार आय बढ़ के कितना होगा? वन। फिर चेक होगा यही चीज फिर से। आप if else use नहीं कर सकते, एल्स लिख ही नहीं सकते आप। क्यों? मुझे एक बात बताओ, यहाँ एल्स में क्या लिखोगे आप? Palindrome. चलो लिख दिया। मुझे एक बात बताओ, पहला और लास्ट वाला इक्वल नहीं रहा तो क्या बोलना है? Not palindrome. अभी तो इक्वल है तो क्या Palindrome बोलना है? पहला और लास्ट चेक करके तय कर लिए क्या? नहीं। हाँ, मतलब मैं ये आपसे बोल रहा हूँ, या तो इफ चलता है या तो एल्स चलता है। इफ नहीं चला मान लेते हैं नॉट Palindrome पहली बार, तो क्या Palindrome हो गया? मतलब आप पहला लास्ट चेक करके Palindrome तय कैसे कर रहे हो? सारे चेक करने हैं, इसलिए एल्स नहीं आएगा। इसीलिए ध्यान रखो एल्स मत लिखना। बहुत सारे बच्चों को डाउट होता है कि एल्स से तो काम चल जाएगा, बिल्कुल नहीं चलेगा, सारे चेक करने। अगली बार आए कितना होगा? वन। क्या दूसरा और लास्ट, सेकेंड लास्ट इक्वल नहीं है क्या? नहीं, ये भी इक्वल है तो अंदर का नहीं चलेगा। फिर आए बढ़ के टू, और फिर से चेक होगा तीसरा और ये छठवां, कोई दिक्कत नहीं है, इक्वल है दोनों, यहाँ पे लिखा इक्वल नहीं है तो चलाओ। तीसरा लास्ट बार चल रहा है, फिर आए हो जाएगा और ये ठीक है सेम है। उसके बाद जैसे ही फोर होगा लूप के बाहर आ जाओगे। आपने यहाँ लिखा है आय जब तक छोटा है चार से तब तक चलाओ, आय जैसे ही चार हो जाए लूप के बाहर आ जाओ, मतलब इधर यही लिखा है आपने, आ गए बाहर। आई की वैल्यू कितनी है जब बाहर आए तो? बाहर आए तो आई की वैल्यू कितनी है? चार थी। मतलब आई ये बोल रहा था कि मैं जीरो था तो मुझे और बढ़ने का मौका मिला, वन हुआ मैं, मुझे और बढ़ने का मौका मिला, मैं टू हुआ, मुझे और बढ़ने का मौका मिला, थ्री हुआ, क्योंकि इक्वल थे वो लोग। अच्छा इक्वल रहने पे मुझे बढ़ने का मौका मिल रहा है। फिर जैसे ही लूप खत्म हो गया आखिरी बार, जैसे ही एल बाई टू के बराबर मैं हुआ तो मुझे लूप के बाहर आना पड़ा। मैं चाहता हूं कि मैं एल बाई टू के बराबर हो जाऊं ताकि मुझे लूप के बाहर आने का मौका मिले। ब्रेक मतलब मुझे धक्के मार के कोई ना निकाल दे बाहर। ब्रेक मतलब डायरेक्ट पहले ही एल बाई टू के बराबर भी नहीं होने देता ब्रेक, पहले ही बाहर हो जाता है। मान लेते हैं पहला दूसरा और ये अलग है। पहली बार आई को बढ़ने का मौका मिला, वन जीरो था, अगली बार वन हुआ, चेक हुआ, क्या ये और ये सेम है क्या? नहीं, सेम नहीं तो अंदर आए, नॉट Palindrome प्रिंट हुआ, ब्रेक हो गए, आ गए बाहर। आई वन पे ही बाहर आ गया। देखे कब? जब इक्वल नहीं है तो आई खुश नहीं है इक्वल ना होने पे। खुश कब होगा? जब इक्वल होगा, ताकि उसे एल बाई टू के तक पहुंचने का मौका मिलेगा। आप नीचे लिख दो ना, यदि कहां पे, यहां पे इफ लूप के बाहर यदि आई एल बाई टू के बराबर हो गया अगर, तो बोल दो Palindrome, प्रोग्राम खत्म, प्रोग्राम खत्म बोल दो ना डायरेक्ट। आई यदि एल बाई टू के बराबर हो गया, उसे बढ़ने का मौका मिला। कब बढ़ने का मौका मिलता है? जब Palindrome होता है तब। इक्वल रहा तो और बढ़ेगा, इक्वल रहा तो और बढ़ेगा, इक्वल रहा तो और बढ़ेगा। बढ़ने का मौका कौन नहीं दे रहा? ब्रेक। जब इक्वल नहीं है मतलब Palindrome नहीं है, ब्रेक कर दिया, मौका नहीं मिला। हो सकता है आई वन पे ही बाहर आ जाए। क्या वन बराबर है फोर के? नहीं, बात खत्म। जब आई बराबर हो जाए एल बाई टू के तो Palindrome. बस इतना ही प्रोग्राम है। इसको एक बार मैं लिखता हूँ, रुक जाओ। फाइल न्यू, मुझे बताना जो मैं लिख रहा हूँ, अभी मत लिखना आप, पहले देख लो एक बार और आपको स्टेप्स समझ में आ जाए। इसका नाम रख देता हूँ Palindrome. बहुत फास्ट पढ़ाया मैंने, लेकिन समझ जाएगा कितना भी फास्ट पढ़ा दूँ तो। यहाँ पे वॉइड मेन मेरा प्रोग्राम यहाँ से स्टार्ट हो जाएगा। मैं यहाँ पे गेट सी एच भी लिख देता हूँ, ये भी लिख दिया, चलो ठीक है। उसके बाद यहाँ लिखता हूँ कैर ए ऑफ, यहाँ ट्वेंटी लिख रहा हूँ और एक मेमोरी और बना लेता हूँ टेम्प नाम की, नहीं टेम्प की जरूरत ही नहीं पड़ी मुझे, नहीं पड़ी, स्वैपिंग थोड़ी करनी थी। उसके बाद एक मेमोरी बना लेता हूँ इंट आई नाम की और एक एल नाम की, इसकी पढ़ने वाली है। फिर लगा देता हूँ प्रिंटफ एंटर अ स्ट्रिंग, ये मैसेज पढ़ के यूजर एक स्ट्रिंग एंटर करने की कोशिश करेगा। चलो वो जो भी स्ट्रिंग एंटर, पुट एस भी लिख सकते हो आप, आपको चाहिए तो परसेंट एस लिख सकते हो, स्कैन एफ, और रखवा दो ए नाम की मेमोरी में। एंड परसेंट नहीं लगाते कैरेक्टर एरे में, ये मैं दो तीन दिन से बता रहा हूँ आपको, इसलिए स्कैन एफ के अंदर एंड परसेंट मत लिखना। कब? जब आप स्ट्रिंग के अंदर रखवाते हो तब। बाकी तो नंबर्स, कैरेक्टर और डेसिमल वाले में लिखते ही हैं। फिर आप हाँ प्रिंट एफ के साथ गेट एस भी यूज कर सकते हो, कोई इशू नहीं है। आ, हो येऊन जा तू, येऊन जा। उसके बाद मैं लिखता हूँ S T R L E N, length किसकी, एल की, और उसके बाद इसे रखवा देता हूँ, नहीं एल की लेंथ नहीं, ए की लेंथ और रखनी एल में है। उसके बाद फॉर आई को शुरू करो जीरो से, आई को ले जाओ कहाँ तक, एल बाय टू तक, आई प्लस प्लस, और उसके बाद इसमें क्या लिखूं मैं, इसमें लिखूंगा मैं इफ यदि ए ऑफ आई मतलब पहला एलिमेंट इक्वल नहीं रहा किसके, A of L minus one minus I के, तो मैं क्या बोल दूंगा, नॉट Palindrome. यही लिखना है आपको, नॉट Palindrome. और ब्रेक, ब्रेक लिखना मत भूलना, नहीं तो वो और चेक करेगा। अब एक बार पता चल गया दो लोग इक्वल नहीं, आगे क्यों चेक कर रहे हो, Palindrome प्रिंट हो जाएगा नहीं तो बाद में थोड़ी देर के बाद, इसीलिए वो आप ब्रेक करवा दो। और यहाँ लिख दो इफ यदि आई बराबर हो गया किसके, एल बाई टू के, तो क्या बोलना है, It is palindrome. बस प्रोग्राम खत्म। गेट सी एस लिखा है मैंने, हाँ लिखा तो है। इसको छोटा करके रन कराता हूं मैं। ये तो है मलयालम लिखा, प्रिंट हुआ। उसके बाद मैं लिखता हूँ यहाँ पे रेस कार, प्रिंट हुआ, सही है। उसके बाद कुछ गलत लिख देता हूँ, A A A B B A, not palindrome हो गया ना। पहला इक्वल है, दूसरा कहाँ इक्वल है? लिखो चलो फटाफट लिखो। क्या बोल रहे हो? प्रोग्राम मध्येच द्यायचं तर प्रिंटएफ स्कॅनएफ नाही लिहायचं, डायरेक्ट त्याच्या पुढे इक्वल टू कर्ली ब्रॅकेटमध्ये अभिषेक लिहून द्यायचं डायरेक्ट. काय मग डायरेक्ट रन केल्यावर डायरेक्ट प्रिंट होणार, इट इज नॉट Palindrome. तुला एंटर करण्याचा चान्स पण मिळणार नाही. तू प्रिंटएफ स्कॅनएफ कुठे लिहितोय? आपण का लिहितोय प्रिंटएफ स्कॅनएफ? म्हणजे आपल्याला की हो युजरकडून इनपुट घ्यायचं आहे म्हणून. जर युजरकडून नाही घ्यायचं तर डायरेक्टली कॅरेक्टर ॲरेच्या पुढे कॅर ए ऑफ साईज द्यायची आणि त्याच्या पुढे इक्वल टू कर्ली ब्रॅकेट्समध्ये डायरेक्ट अभिषेक लिहायचं. काल शिकवलं मी, अमित वगैरे टाकत होतो मी डायरेक्ट विदाऊट प्रिंटएफ स्कॅनएफ. नको लिहू प्रिंटएफ स्कॅनएफ, डायरेक्टली लेंथ कॅल्क्युलेट कर आणि डायरेक्ट सुरू कर. तुझा प्रोग्राम चार पाच लाईनचाच होणार. आणि हा पण प्रोग्राम मोठा थोडी आहे, हा पण प्रोग्राम छोटा है, इतना बड़ा थोड़ी है प्रोग्राम. इसमें अभी मैं देखो एंटर करता हूँ ए ए बी बी ए ए, क्या ये Palindrome है या नहीं? हो गया लिख के, इतना ही होने वाला है आज. लिखो चलो फटाफट, दोनों प्रोग्राम हो गए कवर जल्दी.